नमस्कार, स्वागत है आपका NewsClick पर। मैं हूं Neelu Vyas. पांच राज्यों के चुनाव नतीजे आने के बाद हर शख्स एक ही बात कर रहा है कि आखिर BJP का तोड़ क्यों नहीं है, आखिर BJP के पास ऐसी कौन सी राजनीति है जिसका काट विपक्ष के पास नहीं है। शायद आने वाले दिनों में इस बात को लेकर शोध और मंथन चलता रहेगा, लेकिन कुछ बड़ी तस्वीर जो सामने उभर कर आती है वो कुछ इस तरह से है और उसको पॉइंट वाइज समझते हैं। पॉइंट नंबर एक, पॉलिटिकल लैंडस्केप में दूर दूर तक BJP का कोई मेल नहीं है और ना ही कोई विकल्प है। पॉइंट नंबर दो, क्या विपक्ष ने मूर्खतापूर्ण तरीके से ये सोचा कि जनता केवल जातियों के बल पर वोट करेगी और शायद इसीलिए वो अपना सोशल एरिथमेटिक बनाने में लग गई और BJP दूसरी तरफ अपनी जमीन पीछे से तैयार कर रही थी। पॉइंट नंबर तीन, क्या मोदी जी की लोकप्रियता को कम आंका गया, क्योंकि सबने शायद ये सोचा कि किसान आंदोलन, महंगाई, बेरोजगारी के आधार पर जनता BJP से शायद अलग हो जाएगी। पॉइंट नंबर चार, महिलाओं और लाभार्थियों का वर्ग क्या इन चुनावों में सबसे महत्वपूर्ण रहा है, ये भी देखने वाली बात है। और पॉइंट नंबर पांच, क्या इन पांच राज्यों के नतीजों ने राजनीति का एक नया आयाम सेट किया है जिसमें विपक्ष मजबूर, बेबस, लाचार और निहत्था सा दिख रहा है। तो चलिए आज की चर्चा शुरू करते हैं और एक बहुत ही पावर पैक्ड पैनल आज मेरे साथ जुड़ा है और एक एक करके आपका परिचय इनसे करवाते हैं। हमारे साथ ashutoshh जुड़े हैं जो कि देश के जाने माने पॉलिटिकल कमेंटेटर, लेखक, satya hindi डॉट कॉम के एडिटर इन चीफ हैं। ashutoshh, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं alok joshi जो कि एक बहुत जाना माना चेहरा है, सीएनबीसी आवाज़ के पूर्व संपादक रह चुके हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, लेखक हैं। जोशी जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं प्रोफेसर apoorvanand जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से हैं। Again he is a political commentator, author, writer, columnist. आपका भी बहुत बहुत स्वागत है प्रोफेसर apoorvanand. और rajesh mahapatra जो कि एक बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका भी स्वागत है। राजेश अभी घूम घूम कर और जो ज़मीनी हकीकत है उन्होंने बहुत क्लोजली जानी है कि ये जो राज्यों के चुनाव है आखिर पॉलिटिकल लैंडस्केप पर इनका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की चर्चा मैं alok joshi से शुरू करती हूँ। alok जी, मुझे ये बताइए कि जो इन पांच राज्यों के जो चुनाव नतीजे आए हैं, जाहिर सी बात है कि अभी बहुत मंथन होगा, उस पर रिसर्च होगा कि आखिर कौन सा फैक्टर था जो वाकई में BJP के फेवर में क्लिक किया। लेकिन जो मेरा पहला सवाल है आपसे कि क्या हम BJP को समझ नहीं पाए इस चुनाव में?
मुझे लगता है कि नीलू, जो आप कह रही हैं कि हम क्या BJP को समझ नहीं पाए, तो हम BJP को समझ तो रहे थे, लेकिन शायद हम वो कहने से गुरेज करते रहे, परहेज करते रहे, और हमें अंदर कहीं, खास तौर पे हम जो एनालिस्ट बिरादरी है, हमको अंदर कहीं अपने ऊपर ये विश्वास नहीं था या हमको भारत की जनता पर कुछ बहुत ज्यादा विश्वास था। हमें लगता था कि ये बात जो हम सोच रहे हैं, जो हमें दिखाई पड़ रही है, ये, ये इस हद तक सच नहीं हो सकती है। ये इस हद तक सच नहीं हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी, या जो भारतीय जनता पार्टी ने इस बार साफ-साफ नहीं कहा, लेकिन जो Yogi Adityanath ने कहा 80-20 का मुकाबला, वो जनता के मन में घर कर जाएगा और वो इस हद तक असर करेगा। साथ में जो दूसरा बड़ा फैक्टर है उसको नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि पांच राज्यों में से चार राज्यों के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी आगे आई है, ठीक-ठाक आगे आई है, कोई उन्होंने द्वंद्व की स्थिति नहीं छोड़ी है। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने, उनकी पार्टी ने punjab में जो किया है वो भी बिल्कुल मुकाबले का मामला है, और दोनों में एक चीज कॉमन है, वो एक चीज है डिलीवरी ऑन प्रॉमिस। जो प्रॉमिस किया उसको डिलीवर किया। तो जिन लोगों को वो चीज चाहिए, जैसे गरीबों को अनाज देने का मामला हो, गरीबों को मुफ्त में बिजली देने का मामला हो, गैस का सिलेंडर देना हो, स्कूल हो, अस्पताल हो, इन कामों में BJP कुछ चीजों में सफल होती है, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने स्कूल और अस्पताल का जो मॉडल दिल्ली में खड़ा किया है, साथ में उन्होंने उसका सपना दिखाते हैं जब वो, तो दूसरे राज्य में आदमी मानता है कि हाँ, इस आदमी ने एक जगह करके दिखाया है, अब यहाँ मौका मिलेगा तो शायद यहाँ भी करके दिखाएंगे। लेकिन जो बात आप कह रही हैं, क्या हम समझने में चूक गए, तो हाँ, हम बिल्कुल समझने में चूक गए इस मायने में कि अक्रॉस कास्ट लाइंस, बल्कि मैं कहूंगा आज कि इन चुनाव के नतीजों को अब बारीकी से, उसका जो ताजा आंकड़ा सीएसडीएस ने निकाल के दिया है, सरकार तो ये आंकड़ा जारी नहीं करती है या चुनाव आयोग कि किस जाति के लोगों ने किसको कितने वोट दिए हैं, लेकिन सीएसडीएस ने जो ब्रेकअप जारी किया है, centre for the study of developing societies और लोकनीति का जो सर्वे हुआ था, उसके हिसाब से जाति के सारे बंधन टूट गए हैं। डॉक्टर अंबेडकर का सपना पूरा हो गया है, जाति का नाश कर दिया है भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस ने। सभी जातियों के लोग हिंदू हो गए हैं और इन्होंने हिंदुत्व के नाम पर बढ़ चढ़कर वोट दिया है। और इसमें आप बाकी जातियों को तो छोड़ दें, जिन जातियों का नाम यादव, 10% यादव 2017 में भारतीय जनता पार्टी के साथ थे उत्तर प्रदेश में, इस बार 12% हो गए हैं। मुसलमान 6% थे, वो 8% हो गए हैं, जबकि दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी की तरफ वो 46 से उन्यासी हो गए हैं, या यादव भी अड़सठ से तिरासी हो गए हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ जाने वालों की गिनती में कमी नहीं आई है। कमी सिर्फ एक जगह दिख रही है, वो है निषादों में, जो चौहत्तर से तिरसठ परसेंट हुए हैं। लेकिन बड़े पैमाने पे आप कहेंगे नैरेटिव तो दो हैं, एक डिलीवरी और जो डायरेक्ट बेनिफिट जिसको कहते हैं, जिसको मैं कैश एंड कैरी पॉलिटिक्स कह रहा हूं, और दूसरा हिंदुत्व, जिसने सारे जाति के बंधन तोड़ दिए हैं।
हम्म।
अब आदमी को सिर्फ धर्म याद है और कुछ नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। प्रोफेसर apoorvanand जी, जो जो बात अभी आलोक जी कह रहे थे कि एक तरीके से जो जातियों का नाश कर दिया है BJP ने, तो क्या ये एक नया पैराडाइम शिफ्ट है? और BJP ने, BJP हमेशा से कह ही रही थी कि हम जातिगत राजनीति नहीं करते, और आज वाकई में इन चुनावों ने ये दिखा दिया कि जाति कहीं मैटर नहीं कर रही है और बाकी सारी चीजों का एक मिश्रण BJP लेकर आती है जिसका काउंटर विपक्ष के पास नहीं है।
आ, alok joshi जो बोल रहे थे वो व्यंग्य में बोल रहे थे और उसको व्यंग्य में ही समझना चाहिए। आ, ये जातियों का नाश नहीं है, जातियों का उन्मूलन नहीं है, बल्कि जातियों को बार्गेनिंग ब्लॉक्स में कामयाबी से बदल देने की एक कोशिश है जो बहुत दिनों से चल रही है और इसमें सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को आप दोष नहीं दे सकती हैं। भारतीय जनता पार्टी ने सफलता इसमें प्राप्त की है कि उसने इन ब्लॉक्स के साथ नेगोशिएशन ठीक किया है। और दूसरी चीज जो इसने इन जातियों को प्रदान की है और ये पिछले 10 वर्ष से 15 वर्ष से देखा जा रहा है, यानी इसने सामाजिक न्याय की राजनीति को पूरी तरह से सर के बल खड़ा कर दिया है। वह यह है कि जातियों के अस्तित्व को इसने स्वीकार किया और यह कहा कि आपको आपकी जाति का सारा अधिकार मिलेगा, सारा सुख मिलेगा और जातिगत व्यवस्था के जितने सुख होते हैं वो आपको मिलेंगे, यानी आप दूसरी जाति का उत्पीड़न कर सकते हैं, अपनी जाति के लिए विशेषाधिकार ले सकते हैं। उसके साथ हम आपको एक अतिरिक्त चीज दे रहे हैं और वह है हिंदुत्व, यानी आप हिंदुत्व के वाहक भी होंगे। तो यह सुख निषाद, यादव, जाटव, बाकी तमाम जातियों को इसके पहले नहीं था। और ये बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था कि अगर उन्हें ध्यान से पढ़ें कि अगर आपको दलितों को हिंदू बनाना है तो आप उनके सामने मुसलमान खड़ा करें, आप एक बार मुसलमान खड़ा करेंगे तो वे हिंदू बन जाएंगे। यह काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है। तो यह, यह हम गंभीरतापूर्वक अगर इसको देख रहे हैं तो हमें कहना पड़ेगा कि यह कोई जातियों का विनाश नहीं है या उनको अप्रासंगिक बनाना नहीं है, बल्कि जातियों का चुनाव के लिए एक सफल इस्तेमाल है। और बल्कि एक और खतरनाक चीज करना है जो इसके पहले नहीं था, जो सुसुप्त थी, सोई हुई चीज थी उनके अंदर, वह है उनके भीतर के हिंदुत्व को, जो कि दरअसल मुसलमान और ईसाई विरोध है, उसको जागृत कर देना और उसको हिंसक बना देना। और ये बहुत खतरनाक है।
ये सिर्फ़ मतदान मतदान तक सीमित नहीं रहेगा, ये बात तक जाएगा और ये चीज़ हमने हमेशा देखी है। तो मैं alok joshi के व्यंग्य को समझ रहा हूँ और मैं ये मानता हूँ कि इस पर दूसरी पार्टियों को इसलिए सावधान होना चाहिए क्योंकि कल से मैं यह भी पढ़ रहा हूँ बहुत सारे लोगों की का विश्लेषण कि मुसलमानों ने बहुजन समाज पार्टी को वोट नहीं दिया और मुसलमान कभी दलित को अपना नेता नहीं बनाते हैं। तो इस चुनाव से यह भी बहुत स्पष्ट है कि अगर मुसलमानों ने एक मुश्त समाजवादी पार्टी को वोट नहीं दिया होता और अगर वह बहुजन समाज पार्टी के इस बुलावे में आए होते जो उसने कई मुसलमान उम्मीदवार खड़े करके बुलावा देने की कोशिश की, तो आज उत्तर प्रदेश में विपक्ष भी नहीं होता। आज अगर उत्तर प्रदेश में विपक्ष है, अगर 130 से ज़्यादा आप कह सकती हैं एक मज़बूत विपक्ष है, तो वह सिर्फ़ और सिर्फ़ मुसलमानों की वजह से है। अगर संघर्ष करने की जगह बची हुई है तो उसकी बड़ी वजह मुसलमान है कि वह संघर्ष करने की जगह बची है। तो अब बाकी जातियों के नेताओं को और बहुजन राजनीति करने वालों को और उसके सिद्धांतकारों को, विचारकों को भी सोचने की ज़रूरत है कि क्यों हिंदुत्व उनके लिए इतना आकर्षक है और सामाजिक परिवर्तन की राजनीति क्यों आकर्षक नहीं है और कहाँ उनसे चूक हुई।
जी। ashutosh, जो लार्जर इम्प्लीकेशन इसका है, जो जो भी एक सोशल डायनामिक्स नजर आ रहे हैं इन चुनाव के नतीजे के बाद और काफी पर मंथन भी कर रहे हैं, तो एक लार्जर इम्प्लीकेशन जो राष्ट्रीय स्तर पर आप देखते हैं, चाहे वो विपक्षी दल हो चाहे फिर सत्तारूढ़ दल हो, वो जिस तरीके से अपनी राजनीति को आगे बढ़ाएगा, तो वो जो नेशनल इम्पैक्ट है और लार्जर इम्प्लीकेशन है वो क्या देखते हैं आप?
देखिए, ये जो चार राज्यों के चुनाव हैं, इसमें इसके आधार पे किसी बहुत बड़े निष्कर्ष पर पहुँचना मुझे लगता थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 2017 के बाद से भारतीय जनता पार्टी तकरीबन तकरीबन 11 राज्य हार चुकी है और उसमें बड़े राज्य भी हैं, उसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ भी था। और तो राज्यों के अंदर और केंद्र के अंदर ये पहली बार ऐसा है कि जब भारतीय जनता पार्टी, जिसका वोट शेयर राज्यों के चुनाव में लोकसभा की तुलना में कम हुआ करता था और उसमें 8 परसेंट से लेकर 26 परसेंट तक गिरावट होती थी, ये मैं पहली बार देख रहा हूँ 2014 के बाद 2017 तक जरूर स्टेट और केंद्र के बीच में जो चुनाव होते थे उसमें एक सिंक्रोनाइजेशन था, लेकिन 17 के बाद जरूर BJP का वोट शेयर गिरा है राज्यों के चुनाव में। यहाँ पर राज्यों के चुनाव में भी BJP का वोट शेयर बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है, चाहे वो uttarakhand हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे वो goa हो या फिर manipur हो। तो एक चीज ये कि बहुत जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसी के बरक्स मेरी बात शायद कॉन्ट्राडिक्टरी लग सकती है, लेकिन एक बात स्पष्ट है कि भारतीय जनता पार्टी का जो हिंदुत्व वोट है वो धीरे-धीरे कंसोलिडेट हो रहा है। न केवल कंसोलिडेट हो रहा है बल्कि उसमें एक्सपेंशन भी हो रहा है।
और एक्सपेंशन का मतलब ये कि जो पहले ये समझ थी कि भारतीय जनता पार्टी का जो हिंदुत्व वोटर है या जो पोलराइज्ड वोटर है, वो 20 से 22 परसेंट उसका कोर वोटर है। अब मुझे लगता है कि उसमें वो 20 से 22 से बढ़ के 30 या 32 तक पहुँच रहा है। प्लस जो दूसरे वोटर हैं, जो मोदी के अपने समर्थक हैं, जो डेवलपमेंट की बात करते हैं, जो विपक्ष से बहुत नाराज़ हैं और जिनको राहुल गांधी पसंद नहीं है, ऐसा वोटर है जो हिंदुत्व, प्योर हिंदुत्व वोटर नहीं है, लेकिन वो BJP को, को वोट देता है। तो उस मुझे लगता है कि ये 10 से 12 परसेंट का, का कंसोलिडेशन और एक्सपेंशन BJP के वोटर के पक्ष में होता है। और जो इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो लाभार्थी योजना की बात की गई है, तो इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा है जो सीएसडीएस लोकनीति का सर्वे कहता है कि, और उस निष्कर्ष पहुँचे कि लाभार्थियों ने फ़ायदा तो BJP को पहुँचाया है, लेकिन बहुत बड़े पैमाने पर नहीं, इतने बड़े पैमाने पर नहीं पहुँचाया है कि दरअसल वो चुनाव जीत सके। लेकिन जब हम polarisation का वोट देखते हैं तो बहुत ही बहुत ही एक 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 चिंताजनक तस्वीर सामने आती है। सीएसडीएस ने का जो सर्वे है ये कहता है कि जहाँ 20 प्रतिशत से कम मुसलमान है और वहाँ हिंदुओं ने BJP को इक्यावन परसेंट वोट दिया है, समाजवादी पार्टी को 30 परसेंट वोट दिया है, जहाँ 20 से 40 परसेंट तक तो मुस्लिम है वहाँ उनसठ प्रतिशत है, sp को 18 परसेंट वोट मिला है, मानी, और जहाँ 40 से ज़्यादा है वहाँ हिंदुओं ने 70 प्रतिशत, सिक्सटी नाइन परसेंट जो है वो BJP को वोट दिया है। यानी जहाँ मुस्लिम बड़ी तादाद में है वहाँ हिंदुओं का कंसोलिडेशन बिल्कुल एक तरफा है, 70 परसेंट कंसोलिडेशन, ये बहुत अपने आप में बड़ी फिगर है। और इसी के उलट अगर आप ये देखें कि जहाँ मुसलमानों की संख्या 20 परसेंट के आसपास कम है, वहाँ मुसलमानों ने sp को चौहत्तर परसेंट वोट दिया है। जहाँ 40 प्रतिशत से ज़्यादा मुस्लिम है वहाँ 94 परसेंट है। यानी दोनों तरफ़ एक एक तरीके से कंसोलिडेशन की स्थिति दिखाई पड़ती। ये सबसे चिंता की बात है। तो जो लोग ये लाभार्थी चेतना की बात कर रहे हैं, तमाम चीजों की बात कर रहे हैं, अगर आप अगर आप ध्यान से देखिए तो जो जो एंटी इनकम्बेंसी की बात की जा रही थी, जब इस सर्वे में ये पूछा गया कि वो कौन से बड़े मुद्दे हैं जिसके आधार पे आपने अपना वोट तय किया है, तो हैरानी की बात यह है और बहुत अपने आप में एक बहुत ही बड़ा कॉन्ट्राडिक्टरी फिगर आता है। 74 परसेंट लोगों ने कहा कि महँगाई की वजह से मैंने अपना वोट तय किया, और चौहत्तर प्रतिशत लोगों ने कहा कि डेवलपमेंट की वजह से मैंने तय किया, और अनएम्प्लॉयमेंट इकहत्तर। मतलब लोगों को महसूस हो रहा था कि महँगाई बहुत ज़्यादा है, डेवलपमेंट नहीं हुआ है, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, और अगर ये 70 परसेंट या 74 परसेंट तक है तो फिर इसकी वजह से केंद्र सरकार या राज्य सरकार को पनिशमेंट मिलना चाहिए, लेकिन वो मिलता दिखाई नहीं पड़ रहा। तो इसका एक कारण ये हो सकता है, जो दो कारण, एक कि विपक्ष इन मुद्दों को पूरी तरीके से एक बड़े नैरेटिव के फॉर्म में नहीं पेश कर पाया, ये उसकी कमी थी। दूसरा, वो ये यकीन नहीं दिला पाया कि इन दोनों मसलों के ऊपर वो केंद्र की सरकार, BJP की सरकारों से बेहतर सोल्यूशन दे सकती है। तो ट्रस्ट लेवल भी कहीं ना कहीं कम दिखाई पड़ता है। फिर भी मैं कहूँगा कि ये कंसोलिडेशन कितना है, BJP लगातार एक्सपेंड कर रही है, तो गुजरात के चुनाव, आगे उसके बाद कर्नाटक का चुनाव, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, ये पाँच बड़े राज्य हैं।
कर्नाटक।
वेस्ट में है, साउथ में है और नॉर्थ में है और ईस्ट में है। अगर यहाँ पर भी BJP अपना वोट शेयर इंक्रीज करती हुई पाती है और जो मौजूदा सरकार या तो बनाती है या कांग्रेस की सरकार अपदस्थ करती है, तब ये थियरी पूरी तरीके से कंफर्म हो जाएगी कि किस तरीके से हिंदू कंसोलिडेशन बड़ी तेजी के साथ हुआ है और इसका फायदा BJP को हो रहा है, या फिर चूँकि विपक्ष मुद्दा नहीं बना पा रहा है इसलिए BJP को एक डिफॉल्ट फायदा मिल रहा है।
बिल्कुल राजेश, जो जो बात अभी ashutoshh कही कि विपक्ष मुद्दा नहीं बना पाया उन तमाम बर्निंग इश्यूज को जो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे थे, तो इसका मतलब तो साफ है कि जो हम टीना फैक्टर की बात करते हैं कि there is no other alternative, तो वो चीज़ बहुत प्रेवलेंट था। लेकिन जो एक चीज़ जो आ, मैं सोच के भी थोड़ा सा हैरान हूँ कि हमेशा एक ये धारणा बनी रहती थी कि अगर सरकार ने आपके लिए काम नहीं किया है, सरकार ने आपके लिए डिलीवर नहीं किया है, या जो बर्निंग इश्यूज हैं सरकार उनको अगर एड्रेस नहीं कर पाती तो लोग उस सरकार को उखाड़ कर फेंक देते हैं। ये क्या मिथ यहाँ पर शैटर होता हुआ दिखता है कहीं ना कहीं कि जो जो बातें भी ashutosh कह रहे थे कि इश्यूज की कमी नहीं थी, इश्यूज तमाम थे, लेकिन लोगों को शायद ये लगा और जनता को भी ये लगा कि कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव नहीं है और वो भरोसा शायद विपक्ष में नहीं कर पाए। तो वो जो पॉलिटिकल रिवोल्ट की बात आती है कि if you can not address the issues it will result in some kind of a political revolt, is that myth now shattered completely Rajesh?
देखिए, इन परिणामों का कोई एक मतलब बनाना ठीक नहीं रहेगा। ये सब आंकड़ों के बारे में जिनके बारे में बात किया ashutosh जी ने, वो ठीक है। और बहुत सारे आंकड़ों को लेकर देखिए, डेटा के बारे में हमारा ये कहना है कि डेटा आप किसी भी तरह से देख सकते हैं और उसका बहुत तरह का इंटरप्रिटेशन भी हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि मुझे ये जो डेटा शुरू से जो बातें हो रही है, मैं थोड़ा सा उनको लेकर उतना, मैं मोटे मोटे तौर पे यही देखता हूँ कि देखिए, बहुत कुछ पता चल जाता है अगर आप लोगों से बातचीत करते हो और मोटा मोटा चीजों को देखते हो। विपक्ष ने जो लड़ाई दी, विपक्ष का मतलब सपा था और कोई नहीं था इस बार, ये आप समझ लीजिए। एक तरह से बहुजन समाज पार्टी जो है वो एक टैसिट एलाई ही रहा बहुजन भारतीय जनता पार्टी का इस चुनाव में। ये आपको चुनाव के परिणाम साफ साफ बताते हैं।
विपक्ष का जो है 21 परसेंट से आपके 32 परसेंट पर वोट जाना 11 प्रतिशत जो बढ़ा बढ़ा है, वो नहीं बढ़ता अगर आपके, आप कहते हैं ये सारे मुद्दे मायने नहीं रखते। ये कहीं ना कहीं ये मुद्दे मायने रखे हैं और ये मुद्दे जो आप उठा रहे हैं, उन्हीं का जो जाति समीकरण भी जो कुछ अगर विपक्ष के फेवर में हुआ है, वो भी कहीं ना कहीं इन मुद्दों से ही इन्फ्लुएंस भी हुआ है। ऐसा नहीं, ये सारे चीजें इंटरकनेक्टेड है। और भाजपा का जहां तक परफॉर्मेंस है, मैं सीधा मोटे तौर पे देखता हूं, देखिए 2017 को आप कंपेयर करें तो उसमें डेढ़ प्रतिशत का मुनाफा है, और अगर 2019 के साथ कंपेयर करें तो उसमें मैं भाजपा की वोट शेयर देखता हूं, उसमें लगभग आठ परसेंट का घाटा है, ठीक है ना। तो अब चूंकि भारतीय जनता पार्टी जीत गई है, लोग अब ये नहीं देखना चाह रहे हैं कि घाटा क्यों हुआ और कैसे हुआ।
हम्म।
अब ये भी देखिए, ये आठ परसेंट जो घाटा हुआ है क्यों हुआ, कैसे हुआ है।
हम्म।
जो कोर वोट बेस है भारतीय जनता पार्टी का, मैं ashutosh से ये सहमत हूंगा कि वो धीरे धीरे वो बढ़ते जा रहा है। एक जो हिंदुआइजेशन का प्रोसेस और ये हिंदुत्व फोल्ड में ज्यादा से ज्यादा वर्गों को लेने का जो कार्य अनवरत जारी है, उसमें कुछ ना कुछ जरूर सफलता इनको हासिल हो रही है। पर मैं यही कहूंगा, अभी भी हिंदुत्व, और अगर आप कहेंगे कि एक तरह से हिंदुत्व एक सैचुरेशन पॉइंट, उसका इलेक्टोरल जो रिजल्ट्स होना चाहिए या इलेक्टोरल डिविडेंड कितना दे सकता है, वो एक सैचुरेशन पॉइंट में पहुंच चुका है। इसके आगे जो है वो अनेक अनेक तरीके इस्तेमाल करके भाजपा वो जुड़ती है। उसमें एक लाभार्थी कह लीजिए और कई सारे चीजें हैं जिनका इतना आपके समय सीमित है, उसमें नहीं, नहीं कहा जा सकता है, सारी चीजों के बारे में विवरण नहीं दिया जा सकता है, लेकिन बहुत सारे और भी हथकंडे हैं इस पार्टी के साथ। आप इनको समझिए। ये चुनाव के बाद चुनावी तैयारी जितना अच्छा इस पार्टी का रहता है और किसी का नहीं रहता है। हम हमेशा मान के चलते हैं कि तीन से पांच फीसदी वोट भारतीय जनता पार्टी दूसरों से ज्यादा लेती है सिर्फ इसकी चुनावी तैयारी के कारण, और कुछ नहीं है। इसके साथ कौन है, इसके आइडियोलॉजिकल है या नहीं है, सब कुछ नहीं होता है। सिर्फ चुनावी तैयारी के चलते इनको तीन से पांच परसेंट वोट आता है। अगर चुनावों को जाकर बहुत क्लोजली आप देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा कैसे आता है। तो, तो ये बड़ा बड़ा क्या डिफरेंस है, आप देखिए, ये तीन से पांच प्रतिशत आप वोट निकाल ले तो फिर तो वो आ जाते हैं वही सैंतीस छत्तीस परसेंट पे, विपक्ष में भी वही पैंतीस छत्तीस परसेंट पे खड़ा है।
बिल्कुल।
तो यानी कि भाजपा अपना काम सही किया है, जो अपना बेस था उसको बरकरार रखा और उसके साथ थोड़े बहुत जहां कुछ घटे उनका उस लॉस को मेकअप किया। और ये
आप ये नहीं मानते, आप ये नहीं मानते राजेश की एक बहुत बड़ी फॉर्मिडेबल विक्ट्री BJP के हाथ लगी है, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उस दिन BJP हेडक्वार्टर्स में जिस तरीके से प्रोजेक्ट कर रहे थे?
देखिए, फॉर्मिडेबल विक्ट्री तो है। 2017 उत्तर प्रदेश चुनाव जीतने के बाद नरेंद्र मोदी जी ने विक्ट्री रैली में एक बड़ी बात की थी। उन्होंने कहा था अब हम दो हज़ार बाईस में न्यू इंडिया बनाएंगे, ठीक है। वो उस, उस बात का साफ मतलब ये था कि भाई हमारा अच्छे दिन प्रॉमिस काम नहीं किया, अब हमें नया नैरेटिव चाहिए और एक नए तरीके से राजनीति को लड़ने जा रहे हैं, और अगला पांच साल से उसका प्रतिफलन हुआ। इस बार विक्ट्री रैली के बाद उन्होंने फिर शुरुआत क्यों किया इस बात से कि भाई महिलाएं हमारे रक्षा कवच है, महिलाएं हमारे सारथी है, ठीक है। अब आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये नरेंद्र मोदी जी का कुछ ओरिजिनल चीज नहीं है। एक तरफ हिंदुत्व है जो आरएसएस का प्रयास रहा है, उसके साथ ये महिला वोट हो, ये लाभार्थी वोट हो, ये सारे इन्होंने कुछ नवीन पटनायक उड़ीसा से लिए हैं, कुछ तमिलनाडु राजनीति से लिए हैं, जयललिता से लिए हैं, कुछ केरला में भी जो हो रहा है आज के डेट पर महिलाओं को लेकर उससे लिए। इन्होंने अलग अलग राज्य में जो चीजें काम किया है उसको लेकर ये जोड़कर एक इन्होंने एक अच्छा इलेक्ट्रल स्ट्रेटेजी रणनीति बना रहे हैं और जो उसका ये फॉर्मिडेबल है। लेकिन ऐसा कुछ मत समझिए कि आज देखिए 2017 से ज्यादा फॉर्मिडेबल ये नहीं है, क्योंकि 2017 में कोई नहीं सोच सकता था जिस तरह से भाजपा सरकार में आई उस तरह से आएगी। इस बार लोगों को फिर भी उम्मीद था कि हो सकता है भाजपा एक कांटे का टक्कर है, भाजपा निकल जाएगी। लेकिन 2017 के बाद तीन राज्य चुनाव में जब भाजपा हार गई, जनवरी 2019 तक हाँ देश का माहौल बदल चुका था। ये पुलवामा और बालाकोट लेकर फिर इन्होंने चुनाव का ये बदल दिया। तो राजनीति में देखिए ऐसे मत, ये 2024 उन्होंने जो कहा कि 2022 2024 में क्या होने वाला है वो बताया, ऐसा कुछ नहीं है। निश्चित रूप से ये BJP को एक एडवांटेजेस पोजीशन में डालता है। इसका मतलब ये नहीं है कि अपोजिशन के पास, अपोजिशन को कोई इससे बहुत बड़ा डिमोरलाइज हो जाना चाहिए या निराश हो जाना चाहिए या ऐसा कुछ नहीं है। अब राजनीति
लेकिन जो बात आपने एक महत्वपूर्ण बात कही कि ऑपोजिशन डिमोरलाइज नहीं होना चाहिए, लेकिन ये एक यूटोपियन सी सिचुएशन अभी लगती है। आलोक जी, आपका क्या आकलन है? अब देखिए, समाजवादी पार्टी के akhilesh yadav, उन्होंने आज एक सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि अब वो जो करहल जो उन्होंने जीता था, अब वो करहल शायद छोड़ देंगे और आजमगढ़ लोकसभा एमपी के रूप में ही अब वो राजनीति करेंगे। तो ये क्या है, इस ये किस बात का संकेत है? क्या वो मैदान छोड़कर भाग रहे हैं? क्या वो इस बात का संकेत है कि समाजवादी पार्टी ने जिस दमखम के साथ लड़ने की कोशिश की उत्तर प्रदेश में, वो अब कहीं ना कहीं हारा हुआ, डरा हुआ महसूस कर रही है? आपको लगता है कि क्या ये इस बात का संकेत है?
आ, मुझे नहीं लगता है सीधे सीधे इस बात का संकेत है और मुझे लगता है कि akhilesh yadav को ऐसा महसूस होता है कि क्योंकि अगली लड़ाई लोकसभा की होनी है तो मैं लोकसभा के सांसद के तौर पर अगर लोकसभा में जाकर अपनी आवाज़ उठाऊँगा, बुलंद करूँगा, तो शायद मैं अपनी भूमिका इस वक्त ज़्यादा महत्वपूर्ण तरीके से निभा पाऊंगा। मैं उससे सहमत हो सकता हूं या असहमत हो सकता हूं, लेकिन अब ये दोनों जगह से वो जनता के प्रतिनिधि हैं, किसी एक जनता के साथ उन्हें इस वक्त रहना होगा और किसी एक जनता से अलग होना होगा, तो ये ये चयन तो उनको ही करने देना चाहिए। मैं ये भी कह सकता था कि भाई akhilesh yadav विपक्ष के नेता के तौर पर अगर विधानसभा में बैठते और अपनी भूमिका का जिम्मेदारी के साथ निर्वहन करते तो शायद वो ज्यादा प्रभावी होते। लेकिन उत्तर प्रदेश की विधानसभा कितने सत्र बैठी है पिछले पूरे कार्यकाल में और उसने कितना काम किया है, अगर इस पर आप नजर डाल लें, जहां वॉइस वोट से बिना किसी प्रतिवाद के सप्लीमेंट्री बजट पास होते रहे और उन सप्लीमेंट्री बजट्स का एक बड़ा हिस्सा प्रचार पर खर्च हुआ है। वो ज्यादातर सप्लीमेंट्री बजट का हिस्सा सूचना विभाग के विज्ञापन का बजट होता था। उसमें विपक्ष के होने न होने का दरअसल कोई अर्थ रहा नहीं। वहां सौ सीट विपक्ष की बढ़ जाएंगी, इससे विपक्ष के होने का कोई अर्थ हो जाएगा, ये सोचना समझना बड़ा मुश्किल है। तो ये बड़ी विकट लड़ाई है और इसमें अखिलेश को कैसे लड़ना है, मुझे नहीं लगता है कि अखिलेश हमारी सलाह सुन रहे होंगे या हमें उन्हें सलाह देने की आवश्यकता है। उनकी पार्टी पिछले चुनाव के मुकाबले उसने बहुत अच्छा किया है और ये ध्यान देना चाहिए कि 2017 में जब उनके पास सरकार थी, संसाधन थे, तब उन्होंने जो लड़ाई लड़ी, उसके मुकाबले आज जब उनके पास सरकार नहीं थी, उनके सामने एक ऐसी सरकार खड़ी थी जो कई कई जिसके जिसको आप कह सकते हैं कि ऑक्टोपस मॉडल है, जिसके कई हाथ पैर हैं, जो तरह तरह से काम करते हैं, उसके सामने भी वो लड़े, मजबूती से लड़े, उन्होंने अपना सीट शेयर, वोट शेयर बढ़ाया, अपनी सीटों की संख्या बढ़ाई। तो अखिलेश को अपनी गलतियां भी दिखती होंगी, अखिलेश अपनी कमजोरी समझते होंगे और इसलिए मुझे लगता है कि मैं इस पर टिप्पणी नहीं करूंगा कि वो मैदान छोड़ के भाग रहे हैं। मैदान छोड़ के भागने का वक्त शायद उनके लिए आया भी नहीं है, उम्र भी उनको बहुत जगह देती है, स्कोप देती है कि वो अभी लंबी लड़ाई के लिए खुद को तैयार कर सकें और जितना उनको समर्थन और जनादेश मिला है, मुझे लगता है वो उनका हौसला बढ़ाने के लिए काफी है। अब तक का समाजवादी पार्टी का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है ये। सीटें कम आई हों उससे मुझे लगता है फर्क नहीं पड़ता है। वोट शेयर को देखें तो मजबूत प्रदर्शन है, लेकिन सामने भारतीय जनता पार्टी जिसके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होनी चाहिए थी, उसके बजाय उसने और अपना वोट शेयर थोड़ा सा मजबूत कर लिया, या वो कहिए कि उसने अपनी एंटी इनकम्बेंसी को प्रो इनकम्बेंसी से कॉम्पनसेट कर लिया, या वो दूसरे नए वोट ले आए, ये एक अलग कथा है। मुझे लगता है चिंता इस वक्त इस बात की होनी नहीं चाहिए। और apoorvanand जी सही कह रहे थे जब वो उन्होंने कहा कि जो मैं कह रहा था व्यंग में कह रहा था, क्योंकि मुझे, मैंने इसीलिए बात कई बार कही कि हम लोग दरअसल कुछ चीजें सोच रहे थे मन में और दिख भी रहा था, लेकिन शायद अपने अंदर हम उसको झुठलाने का प्रयास कर रहे थे। हमें लगता था भारतीय समाज ऐसा तो नहीं हो सकता है, और सबसे बड़ी चिंता जो है वो इसी बात की है। चिंता इस बात की नहीं है कि कौन सी जात ने किसे वोट दिया, किस वर्ग के लोगों को लाभ मिला, भारतीय जनता पार्टी कौन सी नई स्कीम लाएगी और वो कितने लोगों को फायदा पहुंचाएगी और उसके बदले में वो कितने वोट ले लेगी। ये हम में से किसी की चिंता का विषय नहीं हो सकता है। कोई सरकार कल को पूरे भारत के नागरिकों को घर पे सिलेंडर और इलेक्ट्रिसिटी और राशन और महीने की तनख्वाह लिफाफे में रख के पहुंचाने लगे तो इसमें हमको क्यों चिंता होनी चाहिए? ये कोई दीर्घकालिक चिंता है, जिसकी होगी उसकी होगी। हमें आज जो चिंता करनी चाहिए वो ये है कि इस देश को, इस समाज को जिस अंदाज में बांटने का प्रयास हो रहा है, अगर इस देश का एक बहुत बड़ा तबका, और ये इस चुनाव के अंदर मत देखिए, अपने आसपास सोशल मीडिया में देखिए, अपने परिवारों के व्हाट्सएप ग्रुप्स में देखिए और अपने नज़दीक अपने दोस्तों के आचार व्यवहार में देखिए, वहां पता चलता है कि समाज को किस तरह से एक बिल्कुल साफ-साफ बांटने की कोशिश हो रही है। एक मुख्यमंत्री हम 80-20 का चुनाव लड़ रहे हैं कहकर निकल जाता है, उसके बाद वो चुनाव जीत जाता है और उसके बाद उसको सेलिब्रेट भी किया जाता है। और जो लोग उत्तर प्रदेश में हैं जिन्होंने उनको वोट दिया उनकी तो छोड़ दीजिए, भारत के दूसरे हिस्सों में और यहाँ तक कि दुनिया के दूसरे हिस्सों में बैठे हुए लोग जो 30 साल से 40 साल से इस देश को छोड़ के गए हुए हैं, जिनका यहाँ कोई लेना देना नहीं है, कोई स्टेक नहीं है, गांव कहाँ है पता नहीं है, घर कहाँ है पता नहीं है, देखा भी नहीं होगा, वो भी इस विमर्श में हिस्सा ले रहे हैं और बहुत प्रसन्न हो रहे हैं ये कहते हुए कि अब वक्त आ गया है कि अब हिंदू को जागना होगा और अब सबको समझ लेना होगा कि हिंदू को इग्नोर करके राजनीति नहीं चल सकती है।
हम्म।
मुझे लगता है जो सबसे खतरनाक लक्षण है वो ये है। क्या हिंदू ऐसा होता था?
बिल्कुल।
ये सवाल पूछना चाहिए। क्या ये हिंदू धर्म है? क्या ये एग्रेसिव हिंदुत्व नाम की चीज आ गई है जिसमें लग रहा है कि सारी जातियां तिरोहित हो गई हैं?
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये हमारे लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे भविष्य के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारी दुनिया के लिए अच्छा होने जा रहा है या खराब होने जा रहा है, ये हर आदमी को दिल पे हाथ रख के सोचना होगा।
बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट आपने उठाया आलोक जी, जिसका इस पॉइंट को ही मैं आगे बढ़ाऊंगी प्रोफेसर apoorvanand के साथ कि हम हमेशा विपक्ष की स्ट्रेटजी या सत्तारूढ़ जो दल है उसकी स्ट्रेटजी की बात करते हैं, लेकिन वोटर साइकी की ज्यादा लोग बात नहीं करते और ये कहते हैं कि देखिए जो मतदाता है वो तो सर्वोपरि है, उसने जो मैंडेट दे दिया वो सही है। क्या वक्त आ गया है कि जो मैंडेट लोगों को मिला है तो आज सिटीजन के जो डिसीजंस हैं उनको भी क्वेश्चन करने का समय है कि क्या उन्होंने सही किया या गलत किया। हालांकि ये मैटर सब्जेक्टिव है, कौन किसको वोट कर रहा है ये एक पर्सनल चॉइस है, लेकिन आज कहीं ना कहीं जिस वोटर, जिस साइकी की बात अभी आलोक जी ने कही कि हम कैसा समाज बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या आज हमें उन चीज़ों पर भी सवाल उठाने की आज ज़रूरत पड़ रही? क्योंकि अगर आज मैं अगर ये कहूँ कि नहीं आपने BJP को क्यों वोट दिया, तो लोग कहेंगे कि नीलू तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, इस तरीके के सवाल आप खड़े कर रहे हो। अक्सर ये, और ये बातें इस समय हो भी रही हैं सर्कल्स में कि अगर हम सवाल खड़े कर रहे हैं तो हमको ये बताया जा रहा है, बिल्कुल सोशली आप एलिनेट हो जाते हो। तो मेरा जो सवाल है आपसे कि क्या आज वोटर की साइकी पर क्या हमें विमर्श करना चाहिए, क्या हमें विचार करना चाहिए, और जिस तरीके से हम पॉलिटिकल पार्टीज को क्वेश्चन करते हैं, should we not start questioning the voter psyche today? Apoorvanand ji.
बिल्कुल ठीक है, आप ठीक कह रही हैं और यह काम कई लोग कुछ वर्षों से कर रहे हैं। हालांकि भारतवर्ष की एक दिक्कत यह है कि यहाँ जो बुद्धिजीवी भी हैं और बाकी लोग भी हैं, वे ये कहने लगते हैं कि जनता सर्वोपरि है, जनता का निर्णय सर माथे पर रखना चाहिए और आप उसकी बुद्धि पर भरोसा करें, उस पर उसके विवेक पर आप प्रश्न न करें।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन जैसा हम सारे लोग हैं कि जनता को जनता बनने के लिए बहुत कुछ चाहिए, उसको सूचना चाहिए, उसको विश्लेषण के औजार चाहिए, और अगर वह उसके पास नहीं है तो फिर बहुत कठिन होता है उसे अपने लिए निर्णय करना। तो ये ये सारी चीजें उसके पास नहीं है और एक विराट प्रचार तंत्र है जो सूचना की आ, की खोल की आड़ लेकर आ रहा है, यानी वो बहाना कर रहा है कि वो सूचना है, लेकिन वो है दरअसल प्रचार। और इस तरह आप आपने जनता के दिमाग के साथ एक बहुत बड़ा घपला कर दिया है। तो जो लोग ईवीएम की बात करते हैं, मैं बहुत दिनों से यह कहने का प्रयास कर रहा हूं कि यह दरअसल ईवीएम के साथ घपला नहीं है जितना जनता के दिमाग के साथ घपला है। तो एक कंफ्यूज्ड दिमाग है, जो कंफ्यूज दिमाग चीजों को प्रोसेस करने की, उनका अर्थ समझने की कोशिश कर रहा है, और उसमें वे सारी सारी संस्थाएं और सारे साधन जो मदद किया करते थे पहले, वे बिल्कुल उसके खिलाफ खड़े हो गए हैं। यानी जनता को अपने आप को नष्ट कर देने की तरफ लिए चले जा रहे हैं। तो मैं जनता को बहुत दोष नहीं दूंगा क्योंकि उसे, उसे सूचना नहीं है, लेकिन यह जरूर है कि जनता का एक बड़ा हिस्सा है जिसके तरफ, जिसके बारे में alok joshi ने कहा, और उससे लगातार बात करने की जरूरत है कि आखिर वोट से आप एक समाज भी बनाते हैं। हमें इस पर विचार करना पड़ेगा कि एक यह किस प्रकार का जनादेश है जिसमें समाज के एक तबके में इतना उल्लास है लेकिन दूसरे तबके में इतना ही आतंक है। तो हमें सोचना पड़ेगा कि अगर जनादेश में समाज के सारे तबकों की समान भागीदारी नहीं हो पा रही है तो वह जनादेश सही जनादेश नहीं है। एक और दूसरे के जनादेश के पीछे कई कारण हो सकते हैं। राजेश ने उन, उनकी तरफ इशारा किया, लेकिन जनादेश का अर्थ कुछ और निकल सकता है।
ashutoshh, लेकिन जो एक, जो जिसकी बात तभी हम कर रहे थे, तो ये जो लाभार्थी स्कीम्स जो लाते हैं, वेलफेयर स्टेट होना चाहिए, लेकिन बात अल्टीमेटली एवरीथिंग बॉइल्स डाउन कि इस तरीके का जो हम कंपेटिटिव पॉपुलिज्म लेकर आते हैं, जैसा कि BJP कर रही है कि आप फ्री में सब कुछ राशन दीजिए, फ्री में बिजली दीजिए, उसी तरीके से हमने आम आदमी पार्टी को देखा, उन्होंने दिल्ली में किया, उसी मॉडल को उन्होंने रेप्लिकेट किया punjab में। तो क्या इसी दिशा में अब राजनीति बढ़ेगी जहां पर आप इंटेलेक्चुअल नमनेस की तरफ बढ़ रहे हैं, आप एक तरीके से जो दिमाग है, साइकी है, उस पर आप बुलडोजर चलाते हैं और ये कहते हैं कि आप अपने राइट्स मत मांगिए, लेकिन हाँ आपको खाना मिलेगा, आपको बिजली मिलेगी, आपको पानी मिलेगी। तो क्या ये गवर्नेंस का, क्या ये एक नया मॉडल बन, बन, बनता जा रहा है अब भारत में धीरे धीरे, और लोग उसको खुशी खुशी एक्सेप्ट कर रहे हैं?
देखिए, ये <clears throat> जो आपका सवाल है मुझे लगता है बहुत ही गहरा सवाल है और उसको apoorvanand जैसे जो प्रबुद्ध इंटेलेक्चुअल्स हैं, एकेडमिशियन हैं, वो शायद इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से इसका जवाब दे पाएंगे। जो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो इमेजरी है, जो हमारे यहाँ जो, जो एक आइडेंटिटी की कॉन्शियसनेस है और जो डिलीवरी है, डिलीवरी के माध्यम से उस इमेजरी को मजबूत करने की कोशिश की जा रही है, जहां की आप बहुत सटल तरीके से, क्रूड तरीके से नहीं, पहले भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के लोग बहुत क्रूड तरीके से बातें करते थे जब वो जाते थे, उसका असर एक बहुत छोटे तबके के अंदर था और ऐसा नहीं था कि संगठन के स्तर पर भारतीय जनता पार्टी आरएसएस कभी भी कमजोर थी, लेकिन उनका वोट बेस, उनका वोट शेयर बढ़ता नहीं था, वो 20% के आसपास, 15% के आसपास ही टिका रहता था, वो सॉलिड उनका उनका वोट बेस था। तो उसको आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने जिस जिस टैक्टिस और जिस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल किया है, लाभार्थी योजना या जो डायरेक्ट बेनिफिशियरी वाली है, ये उनमें से है। आ, लेकिन मैं अभी जो जो मैं डेटा लगातार देख रहा हूं और मुझे बहुत ही जो स्टार्क रियलिटी हिंदुस्तान की है उसका बहुत साफ रिफ्लेक्शन ये जो सीएसडीएस का डेटा है ये दिखा देता है। मैं बार बार सीएसडीएस की तरफ जा रहा हूं क्योंकि बिना उसको देखे हम शायद इस सच्चाई को समझ नहीं पाते हैं और हम अक्सर बहुत सारी बातें कहते हैं। इस चुनाव के दौरान क्या कहा गया? कहा गया कि ब्राह्मण वोटर जो है वो BJP से छिटक गया है। क्या कहा गया? जाट वोटर उनसे छिटक गया है। दो तो बड़े खास, और फिर ये क्या क्या कहा गया कि जो अदर देन यादव ओबीसी जो BJP की तरफ गया था उसमें कमी दिखाई पड़ रही है। जो जब जिस जो बड़े बहुत बड़ा नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि ब्राह्मण वोटर खिसक गया है, हकीकत यह है कि 2017 की तुलना में ब्राह्मण वोटर तिरासी परसेंट अगर वोट दिया था तो 22 में नवासी सिक्स परसेंट के ऑलमोस्ट सेवन परसेंट वोटिंग हुई है। तो कहां ब्राह्मण नाराज हुआ, कहां छिटक गया?
बिल्कुल
ठीक है, राजपूत तो पहले से उनके साथ थे, वैश्य भी पहले थे उसमें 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 साथ थे। और अगर आप नीचे जाकर देखें तो जो अदर देन यादव ओबीसी है, उसमें थोड़ी, थोड़ा सा अभी वो है, उसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ दिखाई नहीं पड़ी 2017 की तुलना में। 2017 में कोरी, मौर्य, कुशवाहा ने छप्पन प्रतिशत वोट दिया तो 22 में चौसठ प्रतिशत वोट दिया। लेकिन केवट केशव, मल्ला, निषाद ने चौहत्तर प्रतिशत वोट दिया था 2017 में, वो घट के तिरसठ परसेंट हो गए। यानी उसमें मोरारलेस जो है वो स्टैगनेंट है, उसमें बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं और समाजवादी पार्टी के बारे में जो कहा जा रहा था कि वो अपनी तरफ़ लेके आएगी, वो उसमें लाने में कामयाब नहीं लेकिन अगर इसकी दूसरी तस्वीर अगर आप देखेंगे तो शायद वो डरावनी तस्वीर है। डरावनी क्यों है? मैं 2022 के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं 2017 के बारे में बात कर रहा हूँ। ब्राह्मण वोटर ने bsp को दो परसेंट वोट दिया है, राजपूत वोटर ने नौ प्रतिशत वोट दिया है, वैश्य ने तीन प्रतिशत वोट दिया है। 2022 में ब्राह्मणों का वोट रजिस्टर ही नहीं हुआ bsp के पक्ष में, राजपूतों का वोट सिर्फ़ दो प्रतिशत है और वैश्य का सिर्फ़ एक एक प्रतिशत है। अब इसको जो हमारे समाज की जो सच्चाई है, अगर आप उससे जक्स्टापोज करें, जो बार बार ये कहा जाता है कि अपर कास्ट और दलितों के बीच में का जो रिश्ता है, जो हज़ारों साल का रिश्ता है, वो यहाँ क्लियरली आइडेंटिफाई, ये क्लियरली एक्सप्रेस हो रहा है यहाँ पे। अब इस सच्चाई को हम कैसे कैसे मुँह मोड़ लेते हैं? अगर bsp, अगर हम ये मान लें कि नहीं जातियाँ टूट रही हैं और जो ये जो अपर कास्ट के अंदर जो जो छोटी जातियों के प्रति लेकर जो एक दुराग्रह है वो खत्म हो रहा है, तो ये तो रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा bsp के वोट शेयर में। और यही चीज sp में, sp में थोड़ा ज्यादा है, छह परसेंट ब्राह्मणों ने sp को वोट दिया है, राजपूत ने सात परसेंट दिया, वैश्य ने बारह परसेंट वोट दिया है। तो डिवाइड बिल्कुल क्लियर है। इस डिवाइड में कंफ्यूजन कहाँ है?
जी आलोक जी, आप हाथ उठा रहे थे, उसके बाद मैं राजेश से फिर खत्म करूँगी प्रोग्राम। जी जी आलोक जी।
क्योंकि जिक्र कर रहे थे उसी की बात कहूँगा कि ये जो हिंदू आचार विचार में उदार और आचार में कट्टर है, तो आपको सबको याद होगा एक वक्त था कि रेलवे स्टेशन पे हिंदू पानी और मुसलमान पानी अलग-अलग बोर्ड लगा होता था। आप में से कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा, लेकिन सुना सबने होगा। और हमारे परिवारों में मैंने खुद देखा है और मेरी माँ मुझे अक्सर बताती हैं कि साहब हमारे पड़ोस में जो मुसलमान रहते थे वो ईद के दिन हमारे घर पे सामान भिजवा देते थे और उनकी पत्नी कहती थी हमारी माँ से कि पंडिताइन तुम हमारे हाथ का बना हुआ तो खाओगी नहीं, तो कच्चा भेज दे रहे हैं, लोग खुद बना लो। या आपके परिवारों में मुसलमान मेहमान आते थे, उनके बर्तन अलग रखे होते थे और इसमें किसी को कोई गुरेज परहेज नहीं था। वो, वो मानते थे कि ये, ये इनका छुआछूत का रिवाज है, ये हमको नहीं छूते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। भाई पुराने बुजुर्ग कहते थे, भाई बेटा हमारे वाले गिलास में चाय बनवा लो, अम्मा से कह दो हमारे वाले गिलास में चाय ले आओ।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये हिंदू मुसलमान आपस में आचार में कट्टर होते हुए भी विचार में उदार थे, उदार व्यवहार रखते थे। वो नहीं चाहते थे कि उनके मोहल्ले के मुसलमान का घर खाली हो जाए या उनके मोहल्ले के मुसलमान के घर में आग लगा दी जाए। और यही विचार उस मुसलमान के मन में भी था। जो संकट है आज की तारीख में वो ये है कि आप अब आचार में भले उदार दिखने लगे कि हम निकल के कहीं भी जाते हैं, और आप, आप तमाम ऐसे लोगों से जब सुनेंगे तो वो आपको तर्क देंगे कि नहीं वैसे हम लोग ऐसे नहीं हैं, हमारे बहुत सारे मुसलमान दोस्त हैं या हमारे बहुत सारे हिंदू दोस्त हैं। ये, ये एक स्टैंडर्ड लाइन है कि हम वैसे नहीं हैं।
बिल्कुल।
लेकिन क्या आप सचमुच वैसे नहीं हैं और क्या सचमुच आपको वैसा बने रहने दिया जा रहा है या आपको इस दिशा में बढ़ाने का लगातार एक सतत प्रयास चल रहा है पिछले कई वर्षों से, और वो प्रयास दिनों दिन सफल होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो ashutosh कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो कट्टर नहीं होंगे, मुझे डर यह है कि बहुत सारे लोग हो गए हैं जो कट्टर नहीं हैं, जो आचार में कट्टर कतई नहीं है, जो सब कुछ खाते पीते हैं, खुले में घूमते हैं, लेकिन जो मन में मुसलमानों से नफरत करते हैं और इस विचार को, उनके इस व्यवहार को पोसने का काम, आगे बढ़ाने का काम ये सत्ता प्रतिष्ठान कर रहा है, जिसको इन चुनावों से एक तरह की स्वीकारोक्ति मिलती है।
बिल्कुल। और राजेश, ये जो दोनों बातें जो आलोक जी ने और ashutosh ने कही है, आज फिर से वही घूम फिर कर आती है कि अगर आज वोटर के मन का पता नहीं है, एक मुखौटा पहन के वोटर चल रहा है कि ठीक है उसके मन में कुछ और है, वो करता कुछ और है, तो जो विपक्षी दल है और जिस तरीके से वोटर कंसोलिडेशन कर रही है BJP, तो विपक्षी दल क्या करेगा? ना उसके पास इलेक्शन मशीनरी है, ना आइडियोलॉजिकल मशीनरी है, वो कैसे आज के वोटर को रीच आउट करेगा? और हमारा मीडिया आज इन बातों को क्यों नहीं डिस्कस करेगा फिर कि भाई विपक्ष के पास तो कुछ है ही नहीं, बिल्कुल बेबस है, लाचार है और कुछ भी नहीं है विपक्ष के पास। वो आज वोटर को कैसे रीच आउट करेगा? अगर मैं 2024 छोड़ दीजिए, अगर बाकी जो अभी राज्यों में चुनाव आ रहे हैं, आज हमारा विपक्ष कितना तैयार है इस तरीके की लड़ाई को लड़ने के लिए?
देखिए, पिछले कई दिनों से एक लगातार हमारे समाज के जो है क्या कहते हैं मोरल डिक्लाइन हो रहा है, यानी कि नैतिक पतन का एक प्रोसेस जारी है और कहीं ना कहीं वो हमें जनादेश में भी दिखता है। हम जनादेश को स्वीकार करते हैं, लेकिन हमें जनादेश के साथ सहमत होने हो, होना जरूरी नहीं है। और जब हम जनादेश के साथ असहमत होते हैं तो ये जो नैतिक पतन हो रहा है, इसके तरफ हमें इसके बारे में हमें बात करना चाहिए। किस तरह से बात करें, क्योंकि हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि भाई नहीं you know आप तो मोरली गिर गए। हाँ किस तरह से क्या जो भाषा होगी वो क्या है उसके ऊपर हमें सोचनी चाहिए। लेकिन जो बुद्धिजीवी वर्ग कहें या जो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं, नागरिक हैं, उनको इसके बारे में बात करनी चाहिए। इसकी कैसे इस प्रक्रिया को उल्टा किया जा सकता है उसके बारे में बातचीत होना चाहिए। और दूसरा जो चीज मैं कहना चाहूंगा कि बड़े पैमाने पे आप देखेंगे तो हो क्या रहा है। 2014 में मोदी जी के सरकार आई थी एक एस्पिरेशनल वोट को लेकर, यानी कि दिल मांगे मोर वाला कहानी था। अगर आप देखे होंगे उन समय हेडलाइन किया करती थी कि अच्छे दिन, वो दिल मांगे मोर वाला जो मूड था उसका रिस्पॉन्स में आया। अब देखिए 2022 में हम किस बात, किस चीज का बात कर रहे हैं, हम कह रहे हैं नमक खाया है आपने हमारा, तो इसलिए वोट दीजिए।
एग्जैक्टली।
तो ये जो दिल मांगे मोर जो था वो एक एस्पिरेशनल वोट था जो कि एक नागरिक का वोट था। 2022 में हमने नमक खाया है आपका, वो एक प्रजा का वोट है। तो ये, ये आप अगर देखेंगे, इनके राजनीति देखेंगे, बार बार कोरोना काल में हर समय प्रधानमंत्री हमें कहते हैं, नोटबंदी के समय उन्होंने कहा आप सैक्रिफाइस करो देश के लिए। वो ड्यूटीज के बारे में बात करते हैं नागरिक का, वो नागरिक का ऑब्लिगेशंस के बारे में बात करते हैं, लेकिन वो कभी नागरिक का राइट्स के बारे में नहीं बात करते, क्योंकि एक गणतंत्र में, गणतंत्र में नागरिक होता है और नागरिक का अधिकार होता है, एक, लेकिन एक राजवाड़ा में प्रजा होता है और उसके ड्यूटीज होते हैं, उसके ऑब्लिगेशंस होते हैं। और उस प्रजा को, राजा को जो मन करे, एक बेनेवलेंट राजा होता है तो कुछ थोड़ा ज्यादा दे देता है, एक्सप्लॉइटेटिव राजा होता है तो ज्यादा चूस लेता है, और हमें हमारे देश को उस दिशा में लिया जा रहा है। अब जनता को ये कब समझ में आएगी या आ रही होगी, कैसे आएगी, उसके बहुत सारे कारण भी हैं और वो कारण की बजाय है।
राजनीति में लेकर आएँगे राजेश, तो इनके, इसके कितने टेकर्स होंगे? हमने आज ये बात करनी शुरू तो की है वोटर की साइकी पर और ये जो बेनेवोलेंस की आप जो बात कर रहे हैं, अगर आज इस चीज को राजनीति में लाया जाए, और मैं राजनीति से मेरा मतलब ये है कि अगर हम डोर टू डोर जाकर और लोगों को इस चीज के बारे में समझाएँगे कि एक एस्पिरेशनल वोट था और आज आप एक बेगिंग वोट की बात कर रहे हैं, that you are stand begging bowl in your hand, आज इस चीज को कौन सी पार्टी समझा सकती है? उनके पास
आप, आप, आपको वैसे समझाने की जरूरत नहीं है। जैसे आज मैंने लिखा भी था इसी चीज का, ये जो हिंदुत्व प्लस की बात हो रही है, मैंने कहा था ये जो प्लस वोट्स है इसको मैं एक हिंदुत्व की एक्सटेंशन के हिसाब से नहीं देख रहा हूं, मैं बल्कि इसको हिंदुत्व का लिमिटेशंस के हिसाब से देख रहा हूं। ये कहीं ना कहीं आपका आगे जाकर आपको, आपको ये कहने की जरूरत नहीं है। जनता अगर, अगर ये, ये लड़ाई है, आपको नागरिक का सचेतनता लाना पड़ेगा, आपको लोगों के बीच में काम करना पड़ेगा। एक जागरूक समाज बनाने का जो है वो हमें प्रक्रिया तय करना पड़ेगा। देखिए, जब भारत जब अंग्रेजों जब अंग्रेज ये देश छोड़ रहे थे, क्या अंग्रेजों के पास था? पचास हजार सिपाही, हाँ, पचास हजार सिपाही तीस करोड़ जनता को रूल कर रहे थे, है ना? तो इन्होंने तो एक बना भी दिया था ना सिस्टम। तो उसको तोड़ने के लिए एक इतना बड़ा संग्राम, स्वाधीनता संग्राम जारी हुआ, लोगों ने बड़े सैक्रिफाइस किए, जनरेशंस ने सैक्रिफाइस किए। अब हम हमें दूसरा स्वाधीनता संग्राम लड़ने की समय आ गया है। इसमें कोई आप ये मत सोचिए, अगर आप सोचेंगे कि केवल इलेक्टोरल राजनीति के थ्रू ये बदलाव आप ला सकते हैं, ये आपका वहम है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। और आई थिंक बहुत अच्छे नोट पे आप इस प्रोग्राम को खत्म कर सकते हैं कि ये जो जागरूकता है, जिस चेतना की हम बात कर रहे हैं, जाहिर सी बात है कि ये केवल राजनीति के व्हीकल से ये बातें अकेले नहीं हो सकती और इसमें एक जन अभियान को शायद शुरू करना होगा, तभी ये चेतना आएगी। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। Alok ji, Ashutosh, Rajesh, thank you so much. Apoorvanand ji का कनेक्शन बीच में कट गया था, I say thank you to him as well. Thank you so much, thank you.